है लो गाइस मेरा नमें संदिश और आप दिख रहे हैं हैक टेक चनल तो गाइस इस वीडियों में करने आए कंपेर इजन स्नैप ड्रागन का 710 और स्नैप ड्रागन का 730 तो गाइस बिने किसी दिरिके स्टार्ट करते हैं तो गाइस कॉलकम कर रहा है अपने मिल रेंजर स्पेसिफिकेशन के साथ तो गाइस हमें देखने मिल जाते हैं इसके अंतर 2.2 GHz का क्लॉग्ड और क्रायो का 360 और यह 10 Nm पर बेस्ट प्रोसेसर और गाइस हमें एड्रेनो का 616 भी देखने मिल जाते हैं तो गाइस डिस्पेस्पोर्ट की बात करो तो गाइस कॉड़ हमें डिस्पेस दिकने मिल जाते हैं, hder10 का भी support है और हमें resolution देखने मिल जाते है 3360 x 240 और हमें इसका इनतर देखने मिल जाते है Bluetooth 5.0 और का UV तो हमें देखने मिल जाते हैं, छैसी लेकिन हमें 685 देखने मिल जाते हैं और ग्यारे के में बात करो तो गाइज हम इसे अंदर 48 Megapixel के एक इंदर कर सकते हैं तो गैज बात करते हैं इसके परफॉर्मस की तो गाइज भी इंपरसिफ परफॉर्मस है गाइज मुझे बहुती बढ़िया इसके परफॉर्मस लगी है सब्सक्राइब पर्सनली गाइज मैं इसे पब्सटी एच्डी में भी खेला तो भी बहुती बढ़िया मजा आ गया था मुझे और जब भी मैंने इसे अल्टरा स्टाइटिंग पर थोड़े पहुत माइनर से फिर्म लोग देखने मिले ते लेकिन तो भी इतना मुझे कभी ल अधिका क्लोग्ड और रस क्रायो का 470 का इस कंपरे टो स्नैप्रेगन का 710 तो उसमें देखने मिल जाते क्रायो का 360 लेकिन इस बार 730 में हमें देखने मिल जाते क्रायो का 470 अधर्वाइस गाइस यह 8 नेनो मेटर पे बेस्ट और बहुती बैस्तरे एफिशेंट होने वाल इसके अंदर हमें कॉद एज़ी प्लस दिस्प्लै दिस्प्लै नहीं मिलती हमें फुल एज़ी प्लस ही देखने मिल जाते हैं और रेजलुशन की बात करो तो गाई समय 2520 इंटू 1080 भी हमें देखने मिल जाते हैं और गाजष मेमरी सपोर्ट के बात करो तो हमें LP DDR4 in X हमें देखने मिल जाते हैं 14.9 Gb2 की सपीड हमें मिल जाती है और काज़ हमें कनेटिवीटी के बात करो तो वाइज WiFi 6 के अदर सपोर्ट हमें मिल जाते हैं अपार्परेकन 7 10 हमें Wi-Fi 6 का support देखने नहीं मिलता और guys Bluetooth 5.0 हमें देखने मिल जाते है तो एक्षाओन की बात करो तो इसके अंदर हमें DSP का Hexagon 688 देखने मिल जाता है compare to Snapdragon 710 हमें देखने उदर मिल जाता है 685 और guys हमें camera support देखने मिल जाते है एक और camera जो 48 Mpx तक हम ले जा सकते है guys तो camera performance में camera mod हमें सेम देखने मिल जाता है Snapdragon 730 हमें देखने मिल जाता है ReadyWink 20 में तो guys यह फिलाल चाइना में लाग चुगा है Snapdragon 710 से तो guys Adreno की बात करें तो हमें 618 देखने मिल जाते है थोड़ा सा बैटर हो के आते है guys लेकिन overall जो performance रहेगी Snapdragon 710 से थोड़ी ऊपर ही रहने वाली तो इस conclusion पे आते तो Snapdragon 730 थोड़ा सा बैटर देखने मिल जाते है शायद से बहुत से rumors कि यह सबसे कह रहा हूँ लेकिन personally guys मुझे लगता है कि Snapdragon 730 हमें देखने मिल जा सकता है Realme X के अंदर आप लोग क्या opinion है इस बारे में मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगा तो वाइस बस आजके लिए बस इतना है और मैंसी तरह लेया आपको नहीं वीडियो तो होप गाइस आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटीव लगी होगी तो वाइस लाइक करने इस वीडियो को शेयर करना और मेरे चैनल पर नहीं रहे तो सब्सक्राब करना